बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे, बोलो श्री सतगुरु महाराज की। प्राणाधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने उस ऐतिहासिक प्रसंग को सुना जिसमें श्री जी व महाराजा छत्रसाल जी का मिलन हुआ। उस प्रसंग का महत्व इसलिए भी है क्योंकि महाराजा छत्रसाल जी हम सभी ब्रह्म सृष्टियों के सिरदार ब्रह्म सृष्टि कहलाते हैं। अमीरुल मोमिनीन की उन्होंने उन्हें शोभा मिली है। इसी मिलन के बाद ही कहीं न कहीं और तीव्र गति से जागने की भूमिका बनती है। आज जिस स्थान को हम जागनी ब्रह्मांड का मूल मिलावा कहते हैं, उसके आज तक सुचारू रूप से रहने की जो भूमिका बनी है वह भी कहीं न कहीं उसी मिलन के कारण है। ऐसे प्रसंग को कल हमने सुना। अब मिलन के पश्चात के प्रसंग का वर्णन कर रहे हैं कि मऊ के तिदुन्नी दरवाजे में मिलन के पश्चात श्री जी पुनः पन्ना लौटते हैं। पन्ना आने के बाद महाराजा छत्रसाल जी की मझली रानी भी श्री जी से मिलाप करती हैं और महाराजा छत्रसाल जी जब आते हैं महू सहानिया से तो श्री जी साहब को सुखपाल, जिन्हें हम पालकी भी कहते हैं, उसमें बैठा कर स्वयं ही वह पालकी उठाकर चोपड़ा की हवेली में लेके जाते हैं। अब अमराई घाट से चोपड़े की दूरी तो जितने सुंदर साथ पन्ना जी गए हैं वे जानते ही हैं।
जहां अपनापन होता है वहां शारीरिक श्रम, थकावट, दूरी, इन सब का आभास नहीं रहता है। वैसे चाहते तो घोड़े पर विराजमान करके अथवा हाथी पर बैठा कर या फिर कोई रथ बनवा कर श्री जी को विराजमान करते हुए लेके जा सकते थे, पर पालकी पर बैठा कर लेके जाना एक बहुत ही बड़े सम्मान का प्रतीक है। जैसे सामान्य रूप से भार ढोने के लिए पशुओं का प्रयोग किया जाता है, यहाँ छत्रसाल जी स्वयं पालकी पे कंधा क्यों दे रहे हैं? स्वयं की विनम्रता का भाव है, और ऐसी विनम्रता कि जिस काम को करने के लिए वैसे पशुओं को लगाया जाता है अथवा ज़्यादा से ज़्यादा नौकर चाकरों को लगाया जाता है, उस काम को वह स्वयं ही कर रहे हैं। अब दोनों में फर्क हो गया है। नौकर करते तो वह काम होता, पर छत्रसाल जी स्वयं कर रहे हैं भाव से, तो वह सेवा है। तो श्री जी साहब को पालकी पर बैठाकर महाराजा छत्रसाल जी एक तरफ कंधा देते हैं और एक तरफ महारानी ने भी कंधा दिया, वो भी सेवा में पीछे नहीं रही, और चोपड़े की हवेली के बाहर पालकी को पधराया गया। अब पालकी से बाहर उतरकर श्री जी को सिंहासन तक लेके जाना है। तो महारानी जी के मन में भाव आया कि मेरे श्री जी साहब जमीन पे पैर क्यों रखें। उन्होंने अपने साड़ी का पावड़ा बना करके बिछा दिया। पावड़ा किसे कहते हैं? ऐसा वस्त्र, ऐसा कपड़ा जिस पर पांव रखते हुए चल करके आगे चला जाए, उसको पावड़ा कहा जाता है। ये सम्मान का प्रतीक है, ये समर्पण का प्रतीक है। उन्होंने साड़ी का पावड़ा बिछाया तो तुरंत ही छत्रसाल जी के मन में भी वही विचार आया कि अरे हाँ, पावड़ा तो करना चाहिए था। फिर वे सोचते हैं कि ये भी सेवा मैं ही करूं। तो उन्होंने कहा अपनी रानी को कि देखिए, आत्मभाव से यदि देखा जाए, वहदत के भाव से देखा जाए, तो आपकी आत्मा और मेरी आत्मा में कोई फर्क नहीं है, इसलिए सेवा करने का अधिकार तो सबका है। परंतु यहाँ इस संसार में मैं आपके पति के रूप में हूँ, आप मेरी धर्मपत्नी के रूप में हैं, तो पहला अधिकार मेरा बनता है। वे अधिकार भी चाह रहे हैं तो सेवा का अधिकार चाह रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि नहीं, पहले तो मैं ही पावड़ा बिछाऊंगा। उन्होंने क्या किया, अपने पाग का, जिसको पगड़ी भी कहा जाता है, अपनी पगड़ी का पावड़ा बना करके बिछा दिया। महारानी जी को थोड़ी सी तो मायूसी हुई, लेकिन अगले ही पल उन्होंने देखा कि छत्रसाल जी की पगड़ी सिंहासन तक नहीं पहुंच पा रही है और थोड़ी जगह बची हुई है, और श्री जी इशारा कर रहे हैं कि अब आप, अब आप अपनी भी इच्छा पूरी कर लो। तो महारानी जी ने अपनी साड़ी का पावड़ा बना करके वहां बिछाया, जिस पर पांव धरते हुए श्री जी साहब चलते हैं और सिंहासन पर जाकर विराजमान हो जाते हैं। अब महाराजा छत्रसाल जी श्री जी की आरती उतारना चाहते हैं। आरती उतारने से पहले क्या किया जाता है? न्योछावर दी जाती है। आप सबको तो पता ही है, जब भी हम आरती करने वाले होते हैं तो सामान्य रूप में जब सामूहिक आरती होती है तो सुंदर साथ क्या करते हैं, एक सुंदर साथ थाली लेकर के सभी सुंदर साथ के पास में जाते हैं, तो सुंदर साथ उसमें कुछ न्योछावर करते हैं। न्योछावर कैसे करना चाहिए और हम कैसे करते हैं उसको थोड़ा सा देखा जाए। क्या किया छत्रसाल जी ने न्योछावर में? कहते हैं, अपनो आपा सब दियो और दियो सब साज, आरती निछावर करके कही धन धन दिन है आज। अपना सब कुछ दे दिया। सबसे पहले तो स्वयं को दिया। स्वयं का समर्पण करने के बाद अपना कुछ बाकी रहता ही नहीं कि कुछ और देने की आवश्यकता पड़ जाए, क्योंकि सब कुछ तो उसे समर्पित कर दिया गया है। और क्या कहा उन्होंने? यही टीका यही पावड़ो यही न्योछावर आए। अपने अहंकार का जो त्याग है वही टीका है और पावड़ा भी वही है, क्योंकि जो पाग सिर पर धारण किया जाता है, सिर अहंकार का प्रतीक है।
सिर पर धारण किए जाने वाले पाग को यदि हम किसी के चरणों में रख रहे हैं तो ये विनम्रता का प्रतीक है, ये अहंकार के त्याग का प्रतीक है। और छत्रसाल जी कह रहे हैं कि मैंने अपने अहंकार का त्याग किया है, आपके चरणों में अपने अहम को रखा है, मेरे तरफ से टीका भी वही है, अपने पाग का पावड़ा ही है, और कहते हैं यही न्योछावर आए, इसी को मैं न्योछावर के रूप में श्री जी के समक्ष भेंट कर रहा हूं। और श्री प्राणनाथ के चरण पर छत्ता बलि बलि जाए। महाराजा छत्रसाल जी कहते हैं कि अक्षरातीत श्री प्राणनाथ जी के चरणों में मैं बार बार बलिहारी जाता हूं अथवा समर्पित होता हूं। देखिए, जब भी हम आरती की बात करते हैं तो एक बात या एक कार्य, एक प्रक्रिया जिसका लगभग लगभग पंचानबे प्रतिशत सुंदर साथ अनुसरण और अनुकरण करता है, और ये क्या है? चौपाई कहती है, तन दीपक मन ज्योति करूं, प्रेम घृत लौलाए, शोभा लखी श्री राज की आरती करूं चितलाए। तन रूपी दीपक जिसमें मन रूपी ज्योति हो और उसमें प्रेम का घृत हो। जब हम आरती करते हैं तो वहां हमारा केवल तन लग रहा होता है, न मन वहां पर है राज्य के चरणों में और न हृदय में प्रेम होता है। जब हम आरती करते हैं तो हमारा फोकस, हमारा ध्यान किस पे रहता है? सामूहिक रूप से आरती किया जाए, और ये सबके मन की बात है, सब जानते हैं। क्या होता है कि नीचे झुक करके आरती को कितनी बार घुमाना है, बीच में कितनी बार घुमाना है, ऊपर कितनी बार घुमाना है। सामूहिक रूप से आरती कर रहे हैं तो कहीं लय हमारा गड़बड़ तो नहीं हो रहा है। दाएं बाएं देखते हैं कि अच्छा वो तो उठ चुका है, ये भी उठ चुका है, और मैं अभी भी झुक करके आरती घुमा रहा हूँ या घुमा रही हूँ। हमारा ध्यान अधिकतर उस पे होता है, पहला। दूसरा, यहाँ तो सर्वस्व समर्पण की बात है, लेकिन हम समर्पण कैसे करते हैं? एक बार किसी मंदिर में आरती हो रही थी। अब आरती में न्योछावर के रूप में तो कुछ पैसा ही देते हैं।
एक व्यक्ति पर्स निकाल रहा है अपने पीछे के जेब में से। कई बार लोग पीछे के जेब में पर्स रखते हैं ना, वो पीछे के जेब में से पर्स निकाल रहा होता है तो उसके पर्स में से दो हजार रुपए का नोट गिर जाता है। पीछे वाला जो व्यक्ति है वो उस दो हजार रुपए को उठाता है और सामने वाले व्यक्ति को दे देता है। ठीक है, अब उसको पता नहीं है कि ये दो हजार के नोट उसके खुद के ही हैं, तो वो क्या करता है, अपना पर्स खोलता है और व्यक्ति आरती करते समय ये ध्यान रखता है कि पर्स में से सबसे छोटी नोट रखी जाए। ठीक है, ये फैक्ट है, सबसे छोटी नोट रखी जाती है आरती में। तो वो अपना तो सबसे छोटा वाला नोट निकालता है पाँच रुपए का पुराना सा, और जो दो हजार रुपए का नोट वो सोचता है कि पीछे वाला सेवा में दे रहा है, जो नोट उसी का होता है, तो वो उस दो हजार के नोट को और अपने वाले पाँच रुपए के नोट को आरती में रख देता है, क्योंकि सेवा में तो जो लगना है वो तो लगना ही है, किसी तरह से घुमा फिरा करके भी। जो आपके अधिकार का है वो आपको मिलेगा, जो सेवा के भाग का है वो सेवा में ही जाएगा। लेकिन ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब व्यक्ति आरती करता है तो यहाँ तो कह रहे हैं अपनो आपस सब दियो और दियो सब साज, हम अपने जेब में से सबसे छोटी नोट को रखना चाहते हैं। और यहाँ मैं क्यों, नोट का तो केवल एक उदाहरण है ना, नोट तो बहुत दूसरे तीसरे नंबर पर आता है, पहले नंबर पर समर्पण तो हृदय का होना चाहिए। जैसे ही हमने अपना मान लिया, राज्य को अपना मानने के बाद तो हमारा स्वयं का कुछ रहा ही नहीं कि देने की आवश्यकता पड़ जाए। हम कहते हैं कि मुखथी सेवा तूने सु कहूं जो तू अंतर आड़ो टाल, अनेक विध सेवा तणी तूने उपज से तत्काल। तो अपने आप ही सेवा की भावना उत्पन्न होती रहेगी, सेवा में आवश्यकताएं दिखती रहेगी और हम सेवा करते रहेंगे। तो ये केवल नोट तो एक उदाहरण मात्र है। तो छत्रसाल जी ने सब कुछ समर्पित किया और अब एक आग्रह किया। कहते हैं कि श्री जी साहब और बाईजीराज जी दोनों को उन्होंने निवेदन किया कि वैसे तो पांचों शक्ति महामती जी के हृदय धाम में विराजमान है, एक ही तन के अंदर है, तो भले ही अकेले श्री जी साहब की आरती उतारते तब भी युगल स्वरूप की ही आरती होती, लेकिन छत्रसाल जी के मन में भावना है कि जिस प्रकार परम धाम में युगल स्वरूप विराजमान है सिंहासन में, इसी तरह से यहाँ पर भी युगल जोड़ी हो। तो बाईजीराज जी को आग्रह करते हैं कि बाईजीराज जी आप सिंहासन पर विराजमान हो जाइए ताकि हम युगल स्वरूप की आरती उतार सकें।
क्योंकि कोई भेद तो है नहीं श्यामा जी और ब्रह्मात्मा में। ये तो दुनिया के लोगों के अंदर एक कहीं ना कहीं कर्मकांड का भाव है कि राज्जी महाराज श्यामा जी महारानी बोलते हैं। यदि राज्जी महाराज हैं, श्यामा जी महारानी है, तो हम नौकरानियां थोड़ी हैं। कई बार सुंदर साथ प्रश्न पूछते हैं। अभी कुछ दिन पहले भी मैं रात को भी नेपाली भाषा में बीतक की चर्चा कर रहा था, एक महीने तक वो चर्चा चली। तो उसमें किसी सुंदर साथ ने प्रश्न पूछा था कि हम राज्य को महाराज कह सकते हैं कि नहीं कह सकते। मैंने कहा देश स्वतंत्र है, अधिकार सबको प्राप्त है, अभिव्यक्ति की आज़ादी है, तो कहने को तो कुछ भी कह सकते हैं, पर मुझे नहीं लगता कि राज्य को हमें महाराज बुलाना चाहिए। एक दूरी आ जाती है, नहीं? राज्य को महाराज कहेंगे तो दूरी नहीं आती, अपनापन ही नहीं लगता है। राज्य महाराज और श्यामा जी महारानी हो गई तो फिर वो दूरी आ जाएगी। हम सभी एक स्वरूप हैं, केवल लीला रूप में सिंहासन पर किसी एक को इस संसार में बैठाया जाता है, उसी तरह से हमने ये मान रखा है कि श्यामा जी सिंहासन में विराजमान है। तो यहाँ पर छत्रसाल जी के मन में भी वैसी भावना है। श्री ठकुरानी जी को उन्होंने श्री बाईजीराज जी को सिंहासन पर बैठाया और बैठा करके आरती उतारी। और आरती उतार करके क्या कहा? पहले तो आरती उतारने से पहले कहा कि साथ समस्त के बीच में युगल धनी बैठाए, कहीं तुम साक्षात अक्षरातीत हो, हम चिन्हा तुम्हें बनाए। ये प्रसंग बहुत ही महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा कि आप साक्षात अक्षरातीत हैं और हमें आपके स्वरूप की पहचान हो चुकी है। उन्होंने ये नहीं कहा कि आप कृष्ण जी के बहुत बड़े भक्त हैं, आप तो हमारे दादा गुरु श्री देवचंद्र जी के शिष्य हैं, आप हमारे संत समाज के बहुत बड़े कवि हैं, ऐसे नहीं कहा। उन्होंने क्या कहा? आप साक्षात अक्षरातीत हैं और इतना ही नहीं, श्री ठकुरानी जी साथ संग ले पधारे मेरे घर, धनी बिना तुम्हें कोई और देखे सो नहीं मिसल मातवर। आपको यदि कोई धामधनी के अलावा कुछ और देखता है, यदि कोई कहता है कि आप बड़े कवि हैं, अच्छे संत हैं, किसी के शिष्य हैं, किसी के गुरु हैं, किसी के भक्त हैं, किसी संप्रदाय के प्रचारक हैं, तो सो नहीं मिसल मातवर, वो ब्रह्म सृष्टि नहीं है। छत्रसाल जी ने ठप्पा लगा दिया। अब ये हम सुंदर साथ को तय करना है कि हम प्राणनाथ जी को किस रूप में देखते हैं। हमें सो नहीं मिसल मातवर की पंक्ति में खड़ा होना है या कौन सी पंक्ति में खड़ा होना है। अब इतनी बात कह करके महाराजा छत्रसाल जी ने आरती उतारी। अब यहाँ परंपरागत रूप से एक विचारधारा चली आ रही है, एक प्रक्रिया चली आ रही है। मुझे लगता है कि उस बात को यहाँ पर प्रकाशित करना चाहिए। और वो बात यह है कि जब हम आरती करते हैं शाम की, तो उसमें आरती के रूप में कंचन थाल, चहुमुखा दीवाला, दीपक, ज्योति प्रकाश इत्यादि बोला जाता है। और आरती से पहले स्तुति के रूप में पूर्ण ब्रह्म ब्रह्म से न्यारे इसका गायन किया जाता है। जबकि वास्तविकता यह है कि जो पूर्ण ब्रह्म ब्रह्म से न्यारे है वह आरती ही है। कुछ समय से यह परंपरा चली और आरती उतारने से पहले की स्तुति बताई गई। वास्तविकता क्या है? लॉजिक लगाइए। जब हम किसी की भी आरती देखते हैं दुनिया में, तो जिसकी आरती की जाती है उस इष्ट और आराध्य का उसमें गुणगान होता है, है ना? आरती में यही तो होता है, इष्ट और आराध्य का गुणगान होता है। जैसे मान लीजिए गणेश जी की आरती है तो उसमें क्या बोला जाता है? जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, है ना? उसमें पूरे गणेश जी की वंदना है कि उनकी शोभा कैसी है, कैसे रिद्धि सिद्धि उनकी पत्नियां हैं, क्या क्या वो प्रदान करने वाले हैं। इसी तरह से जय जगदीश हरे आरती देख लीजिए, उसमें उसी तरह से उनके इष्ट की बात की गई है। यहाँ यदि हम कंचन थाल चहुमुखा दीवाला उसको आरती मानते हैं, इसमें तो हमारे इष्ट और आराध्य राजश्यामा जी का गुणगान नहीं किया है। इसमें तो ये बताया गया है कि जब आरती होती थी तो कैसी आरती होती थी। सोने की थाली होती है, उसमें चारों तरफ दिए होते हैं, दीपक का प्रकाश होता है, और ऐसे ऐसे ये ये सुंदर साथ आरती करते हैं। आरती करते हुए मुक्ताफल मोतियों की बधाई देते हैं। यही तो बात है ना। तो जो कंचन थाल चहुमुखा दीवाला है, ये कमेंट्री है। कमेंट्री का मतलब कि उस समय आरती कैसी होती थी, इसका वर्णन महामती श्री लालदास जी ने अष्ट प्रहर की सेवा में संध्या के समय की आरती में, शाम के, जहां तक मेरा विचार है ये पांचवें या छठे प्रहर में है इस आरती का वर्णन। उसको हमने आरती के रूप में अभी अपनाया है। जबकि जैसे पूर्ण ब्रह्म है उसको हम पहले स्तुति बताते हैं, उसके अलावा भी आरती बहुत सारे हैं। यदि हमारे मन में भाव है तो जैसे आरती अंग चतुर्दश केरी, पांच स्वरूप में लेख बहरी, ये भी तो आरती है। ऐसे बहुत सारे आरती हैं, जैसे जय जय सतगुरु आरती तेरी, ये सब आरती हैं, इन सब में आरती शब्द आया है और इसमें जिनका नाम लिया है उनका गुणगान किया गया है। जैसे पांच स्वरूप में लेख भैरी, तो वाणी का गुणगान है, इसमें वाणी की महिमा है, वाणी को राज्य का वांग्मय स्वरूप बता करके वर्णित किया गया है। तो इन सबको हम आरती के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन हमारी परंपरा बन गई कि पूर्ण ब्रह्म ब्रह्म से न्यारे को हम पहले बोलते हैं और आरती के रूप में कंचन थाल का गायन करते हैं। अभी हम कल परसों जब अष्टप्रहर की चर्चा सुनेंगे तो उसमें वर्णन आएगा कि कंचन थाल का क्या भाव है। अब आगे कहते हैं कि तब बोले श्री राज जी, देखे राणा पातशाह सब, पर जो कछु करनी अंकुर की सो इत देखी हम सब। श्री जी ने कहा, राज जी ने, ठीक है, श्री जी कह रहे हैं कि इससे पहले हमने बहुत सारे राजाओं को देखा, राणाओं को देखा और बादशाहों को भी देखा। बादशाह मतलब औरंगजेब। लेकिन जो प्रेम भाव, जो समर्पण भाव परम धाम के अंकुर के कारण छत्रसाल जी में है, वैसा अन्य कहीं भी नहीं है। सृष्टि के पहले से लेकर के आज तक साधु संतों ने गुरु शिष्य के धर्म के विषय में बहुत कुछ बताया है, समर्पण के विषय में बहुत कुछ बताया है, पर वो सारा वर्णन आज यहाँ पर चरितार्थ हो, हो रहा है। अब छत्रसाल जी कहते हैं कि पहले दाता हम भये, गुरु को दीनो शीस, पीछे दाता गुरु भये, सब कुछ कियो बख्शीश। पहले दाता कौन होता है? गुरु नहीं होता है। पहले हमें देना पड़ता है। क्या देना पड़ता है? अपना शीश देना पड़ता है। शीश किसे कहेंगे? यहाँ जो शीश है वह अहंकार का प्रतीक है और शीश देना समर्पण का प्रतीक है। जब तक हम अपने आप का समर्पण नहीं देते तब तक हम इतने पात्र नहीं बनते, इतने योग्य नहीं बनते कि जो सदगुरु है वो कुछ दें और हम ग्रहण कर पाए। एक दृष्टांत से मैं इस बात को समझाना चाहूंगा। प्राचीन समय में जब भी कोई शिष्य उच्च कोटि का ज्ञान, जिसको आत्मज्ञान कहा जाता है, उसे प्राप्त करने के लिए जाता था किसी ऋषि के पास, तो वह परीक्षा लेते थे। तो एक गुरुजी के यहाँ, एक ऋषि के यहाँ पंद्रह बीस नए लोग आए और कहा कि हमें आपसे आत्मज्ञान चाहिए, ज्ञान लेना है। अब परीक्षा तो लेनी है कि पात्रता है कि नहीं, क्योंकि बिना समर्पण के आत्मज्ञान हो ही नहीं सकता। तो गुरुजी ने परीक्षा लेने की ठानी और क्या कहा कि उनकी कुटिया के पास में एक कुआं था।
तो गुरुजी ने कहा कि एक बांस का जालीदार पात्र दिया और कहा कि इसमें पानी भरकर एक निश्चित दूरी पर कुछ पौधे दिखा दिए और बताए कि उन पौधों को पानी देना है। अब जाली वाला बर्तन है, बांस का पात्र है, उसमें पानी भर करके ले जाना तो संभव ही नहीं है। यह संभव है? कुछ शिष्य तो ये सुन करके ही उस बांस के जालीदार पात्र को देख करके ही ये सोचकर भाग गए कि हम तो सोचते थे ये ज्ञानी होंगे, पर ये तो बड़े मूर्ख निकले। गुरु को ही मूर्ख कह रहे हैं जिनसे ज्ञान लेने आए थे। कहते हैं कि ऐसे मूर्ख गुरु से हम क्या क्या ज्ञान लेंगे, इनको तो पता ही नहीं कि इसमें पानी नहीं टिकता है। वो वहां से भाग गए। कुछ लोगों ने सोचा कि गुरुजी ने बात कही है तो जरूर कोई बात होगी, इसमें जरूर कोई रहस्य होगा, और पानी भरने लग गए। पानी में भरते दो कदम चलते तब तक बर्तन खाली हो जाता। फिर लोगों ने सोचा कि चलो पानी भरते और पूरी तेजी से भाग के जाते हैं, क्या पता पहुंच जाए। थोड़ी देर तक प्रयत्न भी किया, चार पांच कदम चलते, लेकिन पानी खत्म हो जाता। पौधे तक पहुंचते पहुंचते तो एक बूंद भी ना बचती। ऐसे करते करते दो चार शिष्य करते करते सब निकल गए, एक शिष्य बचा। वो सोचता है कि गुरुजी ने कहा है तो अवश्य ही इस समस्या का कोई ना कोई समाधान तो होगा ही। अब चिंतन करते करते उसके मन में एक उपाय आया। वो देखता है कि जब वो बार-बार प्रयास कर रहे थे ना पानी भर करके ले जाना, काफी लंबा समय हो चुका था, तो पानी में भीगते हुए लंबे समय तक भीगने के बाद वो जो बांस की कमचियां थी वो थोड़ी-थोड़ी मोटी हो रही थी। जिस बांस के पतले परत से वो पात्र बनाया गया था वो थोड़ी-थोड़ी मोटी हो रही थी। तो उसने देखा कि अच्छा, ये तो ज्यादा समय तक भीगने से ये मोटी हो जाती है। उसने थोड़ा धैर्य रखा और उस बांस को कुएं में ही पानी में डुबो दिया, दबाए रखा। अब बैठा हुआ है आराम से चिंतन करते हुए कि मेरे पास बहुत समय है। तो काफी देर तक रखने के बाद क्या हुआ कि वो पानी में लंबे समय तक भीगने से वो बांस मोटा हो गया, फूल गया। फूलने के कारण क्या हो गया, छेद जो है वो बंद हो गए और उसमें पानी भर करके उसने पौधों को दिया। अब उन गुरुजी ने सोचा कि इसमें बुद्धि भी है, श्रद्धा भी है, धैर्य भी है और समर्पण की भावना भी है, बीच में छोड़ने वालों में से नहीं है, तो इसमें ऐसी पात्रता है। इसी तरह से हर बार पहले शिष्य को ही अपना कुछ अर्पण करना होता है, जितना चाहिए उतना पहले अर्पण भी करना होगा। छत्रसाल जी ने भी पहले स्वयं का समर्पण किया और उसके बाद बाद में सदगुरु दाता हुए, पहले दाता हुए छत्रसाल जी और सदगुरु ने दाता बन करके क्या क्या दिया, सब कुछ कियो बख्शिश, उन्हें उनकी आत्मा के सर्वस्व बख्शिश के रूप में दे दी, अर्थात सारी आध्यात्मिक संपदा महाराजा छत्रसाल जी को प्राप्त हो गई। इसी संदर्भ में गुरु ग्रंथ साहिब में एक प्रसंग आता है जिसमें कहा कि बीतेगा उनतालीसा दगेगा चालीसा, तब कोई होसी मरद मरद का चेला, नानक गुरु दिखावे साई, होसी सच सच दी बेला। जब सत्रह सौ उनतालीस बीतकर सत्रह सौ चालीस लग रहा होगा, उस समय कोई मर्द मर्द का शिष्य होगा। गुरु नानक जी कहते हैं कि यही जो स्वरूप है वह सच्चे परब्रह्म की पहचान कराएगा, और वही जो समय है उस समय सत्य का साम्राज्य होगा, सच की वेला होगी। वेला मतलब वह सच का समय होगा। सिख पंथ में उनके अनुयायी ऐसा मानते हैं कि ये जो प्रसंग है, ये जो साखी कही गई है, वह गुरु गोविंद सिंह जी और बंदा वैरागी के मिलन का प्रसंग है। क्योंकि यहाँ मर्द किसे कहा जाता है, मर्द जो है वो बहादुर व्यक्ति के लिए भी प्रयोग होता है, जिसके अंदर बहादुरी होती है उसको कहते हैं ये तो मर्द है, जिसके अंदर बहादुरी नहीं होती उसको नामर्द कहा जाता है। तो सिख पंथ के हिसाब से यहाँ गुरु गोविंद सिंह जी और बंदा वैरागी जी का नाम लेना वैसे तो सही है, पर आध्यात्मिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो ब्रह्म सृष्टियों को मर्दों की जमात कहा है, और वैसे देखा जाए तो क्षर, अक्षर और अक्षरातीत तीन पुरुष हैं। यहाँ वैसे देखा जाए तो दो आत्माओं के मिलन का प्रसंग है, इंद्रावती जी और साकुंडल की आत्मा। भले ही यहाँ आत्मा नाम स्त्री परक है, पर उनके अंदर जो वीरता का गुण है, जो अध्यात्म का आध्यात्म की संपदा है और परब्रह्म का अंग होने के कारण उन्हें मर्द की शोभा दी है। जिस समय श्री जी और छत्रसाल जी का मिलन हुआ, ये संदर्भ भी क्योंकि सत्रह सौ उनतालीस से सत्रह सौ चालीस का समय है, इसीलिए हमारी दृष्टि में श्री जी और छत्रसाल जी के मिलन के लिए उसका प्रयोग होता है। अब गुरु ग्रंथ साहब में वर्णित साखी को कहते हुए श्री जी ने थाली में रखे हुए चंदन से छत्रसाल जी को तिलक कर दिया और सबसे पहले उन्होंने कहा कि अब आप महाराज जी, अब आप बैठिए। यहां से उन्हें सबने महाराज कहना शुरू कर दिया। कहते हैं सकुंडल शोभा भई प्रगट भई पहचान, छत्रसाल छत्ता हुआ छिपे सबे सुल्तान। श्री जी ने विशेष रूप से छत्रसाल जी के अंदर सकुंडल सखी की आत्मा की पहचान की, उन्हें बड़े प्यार से छत्ता की शोभा दी। और सुंदरबाई अर्थात श्यामा जी ने जिन सकुंडल की जागनी की बात कही थी, अब वो बात भी पूरी हो गई। इस तरह से अब एक बार नहीं, ये तो पहली बार की घटना का वर्णन कर रहे हैं। छत्रसाल जी ने एक बार नहीं अनेकों बार श्री जी को चोपड़े की हवेली में पधरावनी की और अनेकों बार आरती की। वैसे श्री जी ठहरे थे पन्ना जी में ही, अमराई घाट के पास ही ठहरे हुए, जहां अभी अपना स्थान है, पर अपना प्रेम अपना भाव व्यक्त करने के लिए बीच-बीच में जब भी अवसर मिलता है छत्रसाल जी जाकर के अपनी सेवा निभाते हैं। उनके मन में एक ये भी भाव आता है कि परम धाम में राज्य ने तो सारी शोभा जो ली हुई है, सारे श्रृंगार हैं, किस तरह से उनके गले में पांच हारों का वर्णन है, कैसे सिर पर पाग से लेकर के सारे यहाँ के भाव से देखा जाए तो राजसी वस्त्र हैं। ये भाव आता है तो वो भी अपने तरफ से यथा योग्य सामर्थ्य के अनुसार श्री जी को राजसी वस्त्र पहनाते हैं। और मझली रानी भी अपने आभूषणों को लेकर के बाईजीराज जी का श्रृंगार करती हैं। इस तरह से वे श्री जी की सेवा करते हैं। अब ये प्रक्रिया तो चलती रहती है, उधर जागनी का कार्य भी चल रहा है। अब कुछ दिन व्यतीत हो चुके थे, लेकिन श्री जी ने महाराजा छत्रसाल जी से अब तक कतेब पक्ष को थोड़ा छिपा करके रखा था। उनके मन में था कि अभी छत्रसाल जी को तो पहचान है, लेकिन उनके दरबार के कुछ लोग हैं जैसे बलदीवान जी, उनके मन में कहीं ना कहीं नकारात्मकता है। छत्रसाल जी दृढ़ ईमान और समर्पण जो लेकर के आ रहे हैं वो भी उन्हें पसंद नहीं है। इसीलिए श्री जी ने इस बात को छिपा रखा था कि कोई महाराजा छत्रसाल जी को भड़काने का प्रयास ना करे। एक दिन श्री जी बंगले में किसी कोने में बैठकर एक दो विशेष जो सुंदर साथ हैं, लालदास जी इत्यादि, उनके साथ बैठकर कते पक्ष के विषय में चर्चा कर रहे थे। उसी समय छत्रसाल जी पहुंचे। अब हमारे जैसे होते तो सीधे घुस जाते, पर एक अनुशासन होता है, कोई नैतिकता होती है कि जहां कुछ लोग बात कर रहे हो बिना पूछे प्रवेश नहीं करना चाहिए। मूर्खों का लक्षण बताते हुए हमारे विद्वत जन कहते हैं कि अनाहुता प्रविशति अपृष्टो बहुभाषते अविश्वस्ते विश्वसिति मूढ़ चेता नराधमा। जो बिना किसी अनुमति के कहीं पर प्रवेश करता है, बिना किसी अनुमति के जब दो लोग बात कर रहे हों तो बीच में बोलता है, और जिस पर विश्वास नहीं करना चाहिए ऐसे व्यक्ति पर आंख मूंद करके विश्वास करता है, ऐसे व्यक्ति को मूर्ख कहा जाता है। अब छत्रसाल जी तो राजा हैं, सबको संभालना उन्हें आता है, सारी नैतिकता का उन्हें पता है। छत्रसाल जी ने वैसे चाहते तो जा सकते थे, पर एक शिक्षा भी तो देनी है ना दूसरों को। उन्होंने दूर से ही इशारा करके श्री लालदास जी को बुलाया और कहा कि क्या बात चल रही है, क्या मैं भी इस बात को सुन सकता हूं? अब हमारे जैसे होते तो हम बड़बड़ा के बोल देते हैं, पर लालदास जी भी कहते हैं कि मैं श्री जी की अनुमति के बिना आपको ये बता नहीं सकता। और जाकर के श्री जी से पूछते हैं कि श्री जी साहब महाराज जी आए हैं और पूछ रहे हैं कि हम क्या बात कर रहे हैं तो क्या किया जाए। श्री जी ने कहा कि देखिए कभी ना कभी तो बताना ही है, चलिए यही उचित समय है, हम बता देते हैं। छत्रसाल जी को बुलाया और श्री जी ने अब सारी बात बताई कि देखिए मोहम्मद साहब जो कुरान लेकर के आए हैं उसमें हमारी अपनी बात है, या में अपनी बीतक सब है, श्री देवचंद्र जी को मेरो तेरो नाम, जा दिन जो बीती हम तीनों में सो सब लिखी तमाम। इसमें सांकेतिक रूप से श्री देवचंद्र जी का, मेरा, तुम्हारा और हमारे साथ जो जो भी घटनाएं हुई उन घटनाओं का भी वर्णन है।
अब जैसे ही ये बात सुनी, महाराजा छत्रसाल जी को जोश आया और कहा कि जब इसमें बात हमारे घर की है तो हम अब तक छिपा के क्यों रखे हुए हैं और हम औरंगजेब से क्यों डर रहे हैं? आप श्री जी साहब केवल आप आज्ञा दीजिए, अनुमति दीजिए, मैं औरंगजेब बादशाह से लड़ने के लिए तैयार हूं। और दूसरी बात, हमारी इस बात को सुनकर के जो भी आपके ऊपर ईमान लेकर के आएगा, कहते हैं और बात हमारी ए सुनो, जो ए बात सुन ल्यावे ईमान, छत्रसाल तीन ऊपर तन मन धन कुर्बान। जो ईमान लेकर के आएगा उस पर मैं छत्रसाल अपना तन मन धन कुर्बान करने के लिए तैयार हूं। अब छत्रसाल जी को श्रीजी साहब ने खुलासा ग्रंथ प्रदान किया ताकि उन्हें पूरी बात समझ में आए। अब महाराजा छत्रसाल जी के परिवार में कुछ लोगों को, जैसे कि बल्दीमान जी हैं, ये बात पसंद नहीं आई कि एक हिंदू तन में होते हुए श्री जी और सुंदर साथ कते पक्ष की चर्चा क्यों करते हैं, इसकी जानकारी ली जानी चाहिए। ये अपने आप दावा करते हैं कि यही विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक स्वरूप है, यही आखिरुल इमाम मोहम्मद मेहदी हैं, या फिर वास्तव में इनके दावे में दम है। अब ये देखने का तो एकमात्र तरीका यही है कि कोई मुस्लिम विद्वान भी स्वीकार करे, कोई काजी मौलवी और कोई हिंदू पंडित भी स्वीकार करें, तब तो इस बात को माना जाए। इसीलिए बल्दीमान जी अब परीक्षा लेना चाहते हैं। वैसे मुझे नहीं लगता कि बल्दीमान जी गलत हैं, क्योंकि जिस सदगुरु को अपना सर्वस्व समर्पण करना है, कहीं ना कहीं ठोक बजा करके परीक्षा तो ली जानी ही चाहिए। उन्होंने भी उस समय बहुत सारे समाज में हो रही परिस्थिति को देखा होगा। आज भी तो समाज में किसी नए व्यक्ति के पास आप अपना ज्ञान लेकर के जाएंगे तो वो सोचेगा ना कि समाज में इतने सारे मत मतांतर संप्रदाय चल रहे हैं, सभी आप, अपने आप को बड़ा कहते हैं, तो परीक्षा ली जाए, तो परीक्षा ली जानी चाहिए। उन्होंने अपने तरफ से सही ही किया। हम कई बार गलत इसीलिए सोचते हैं कि छत्रसाल जी तो ईमान लेकर के आए और वो नहीं लाए। हम दोनों में तुलना ना करें, दोनों की बौद्धिकता अलग अलग है, दोनों की बौद्धिक स्थिति, दोनों की समझदारी अलग अलग है। हाँ, परीक्षा लेने के बाद भी यदि ईमान से मुकर रहे होते तो गलत बात थी। अब उन्होंने क्या किया कि वहां महोबा नाम का एक स्थान था, अभी भी है, वहां से एक मौलवी को बुलाया, एक काजी को बुलाया, उनका नाम था अब्दुल रसूल। वो वहां के सभी मौलवियों को, सभी मुस्लिम लोगों को कुरान की तालीम दिया करते थे। और ज्ञान का अहंकार इतना था, कहते हैं कि मेरे आगे कुरान की कोई मार ना सके दम, कोई व्यक्ति मेरे आगे कुरान की चर्चा नहीं कर सकता। तो ये बात सुन करके अब लालदास जी क्या कहते हैं कि हम तो आपको डरते हुए पूछ रहे हैं, क्योंकि काजी ने कहा था कि मेरे आगे कुरान की कोई बात कर ही नहीं सकता, ऐसा लगता है कि आप अनपढ़ हैं, आपको मेरी पहचान नहीं है। लालदास जी कहते हैं तिस वास्ते तुमको डरत हैं कोई न ल्यावे ताब। लालदास जी मुस्कुराते हुए कहते हैं कि काजी साहब, आपके सामने बोलने की ताकत किसमें हो सकती है, हम तो इसलिए डरते हुए पूछ रहे हैं। श्री जी ने स्वयं बात नहीं की, श्री जी के कृपा दृष्टि से श्री लालदास जी अब उस काजी से बात कर रहे हैं और प्रश्न पूछ रहे हैं कि काजी साहब, हम केवल ये जानना चाहते हैं कि कुरान में कितने तरह की पैदाइश का वर्णन है, आप सोच समझ करके जवाब दीजिएगा। अब जैसे ही ये सोच समझ करके जवाब दीजिएगा वाली पंक्ति सुनी तो काजी को लगा मेरा इतना अपमान। कहते हैं कि देखो, ये जो मेरी दाढ़ी है ये ऐसे सफेद नहीं हुई है, कुरान पढ़ते पढ़ते पढ़ाते पढ़ाते सफेद हुई है। कुरान की सारी तफसीरें, सारी टीकाएं मुझे जबानी याद है। मेरे और कुरान में लिखी हुई बात पे कोई दो राय नहीं हो सकती है, कोई फर्क नहीं हो सकता है। और मैं दावे के साथ कहता हूं कि कुरान में पांच तरह की पैदाइश का वर्णन लिखा है। अब लालदास जी ने पूछ दिया कि अच्छा बताइए कि कुरान में पांच तरह की पैदाइश है तो कहाँ पर लिखा है? अब काजी ने खोजा पर उत्तर नहीं मिला, और लालदास जी ने खोज करके दिखा दिया कि कुरान का जो तीसरा पारा है जिसका नाम है तिलकर रसूल, उस उसमें पांच तरह की पैदाइश का वर्णन है। पांच तरह की पैदाइश कौन सी है? एक है कुन से। कुन का अर्थ होता है हो जा। हो जा मतलब ये आदेश दिया जा रहा है। जैसे हम हिंदू परंपरा में कहते हैं एको अहम बहुश्याम, मतलब मैं एक हूं बहुत हो जाऊं, ये हो जाऊं वाला शब्द है ना, उसी का अनुवाद है ये। तो हो जाऊं कहने से जो सृष्टि हुई है आदि नारायण के संकल्प से, वो कौन सी है? जीव सृष्टि। तो एक है कुन से पैदा हुई आम खलक, दूसरी है एक हाथ से, तीसरी है दो हाथ से, चौथी है खिलकत और पांचवी है मूल इब्तदाई। अब एक हाथ किसे कहते हैं? एक मुहम्मद साहब के ऊपर जो ईमान लाने वाली उम्मत है उनको एक हाथ से कहा गया है। दो हाथ से किसे कहा गया है? रूह अल्लाह ने जो दो तन धारण किए, श्री देवचंद्र जी और श्री जी साहब के, मिहिर राज जी के। तो देवचंद्र जी और श्री जी पर ईमान लाने वाली जो सृष्टि है उनको दो हाथ से कहा गया है। तो कुन मतलब जीव सृष्टि हो गए, आम खलक, एक हाथ से और दो हाथ से ये हो गए। खिलकत कहा जाता है पड़ोसी को, खिलकत का शाब्दिक अर्थ है पड़ोसी। तो ब्रह्म सृष्टियों के नजदीकी कौन है? ईश्वर सृष्टि है ना, हमारे पड़ोसी। तो ईश्वर सृष्टि के लिए खिलकत शब्द का प्रयोग किया गया है। और एक है मूल इब्तिदाई, मतलब जो मूल से अनादिकाल से है, अर्थात जो ब्रह्म सृष्टियां हैं। तो ये पांच प्रकार की पैदाइश है। वैसे मूल रूप से देखा जाए तो तीन ही है, पर इसकी पांच कैटेगरी बनाई गई है। लेकिन काजी को ये बात पता नहीं है, लालदास जी ने ही दिखाई और फिर एक और सवाल पूछा कि अब आप बताइए कि इन पांचों में से आप कौन से हैं, आप कौन सी पैदाइश में आते हैं, और सोच करके सच बोलना। अब काजी के मन में यह आया कि कुन से कह नहीं सकता, आम खलक, बाकियों का पता ही नहीं है, क्या कहें कुछ पता नहीं चला। तो अब वो परेशान हो गए। जब उनकी परेशानी देखी तो बलदीवान जी ने कहा कि अरे काजी साहब, आप इधर उधर की बात क्यों कह रहे हैं, जो सच है वो बताइए और बिना डरे बताइए। ये सोच करके नहीं डरना कि राजा है तो कुछ गलती हो जाएगी, जो सच है वो बताइए। तो काजी श्री जी के चरणों में हक के भाव से, अल्लाह के भाव से उन्होंने सिजदा किया और कहा कि मैंने इनकी पहचान कर ली है कि ये तो वास्तव में अल्लाह ताला है। बलदीवान जी ने कहा कि आप ये बात किसी के दबाव में तो नहीं कह रहे हैं, झूठ तो नहीं है। काजी ने कहा कि मैं कुरान को सिर पर रख कर के कसम खाता हूँ कि यदि मेरी कही हुई बात झूठी हो तो ये कुरान ही मुझे मार डाले। यही वास्तव में आखिरी जमाने के खाविंद, जिनको हम आखिरुल इमाम मोहम्मद मेहदी कहते हैं, ये वही हैं। और उनके आने की जो शर्त लिखी गई थी कि कयामत के समय में आएंगे, वो समय अब जाहिर हो चुका है। अब इतनी बात सुनकर बलदीवान जी के मन में कुछ सच्चाई आई, कुछ पहचान हुई। उन्होंने सोचा कि चलो आधा काम तो हो गया, अब हिंदू पंडितों से भी पूछा जाए। तो उन्होंने वहाँ के तमाम पंडितों को इकट्ठा किया। उन पंडितों ने एक मत से तीन पंडितों का चयन किया, सुंदर, वल्लभ और बद्रीदास, कि ये सबसे बड़े हैं, सबसे अनुभवी हैं, तो हमारे तरफ से ये तीनों हमारा प्रतिनिधित्व करते हुए शास्त्रार्थ करेंगे। अब क्या हुआ कि बद्रीदास जी को बुलाया गया उन तीनों में से भी। महाराजा छत्रसाल जी ने भागवत के कुछ प्रश्न पूछे। इसका वर्णन वैसे तो श्री लालदास जी ने पूरे ढंग से विस्तार से नहीं किया है। वृत्तांत मुक्तावली में ये प्रसंग विस्तृत रूप में बताया गया है कि शास्त्रार्थ क्या हुआ था। यहाँ केवल इतना बताया है कि महाराजा छत्रसाल जी ने भागवत के कुछ प्रश्न पूछे। प्रश्न कैसे? अखंड व्रज और रास के संबंध में। अब बद्रीदास जी ने प्रश्न सुना और क्या कहा कि ये जो श्री कृष्ण जी की बात है, ये परमात्मा के अतिरिक्त और कोई इनका जवाब नहीं दे सकता। अब उनकी स्पष्टवादिता पर छत्रसाल जी प्रसन्न हुए और अब छत्रसाल जी ने उनकी प्रशंसा की। उसके बाद रात्रि को चर्चा हुई काफी देर तक और आधी रात के बाद, अब कुछ समय तक चर्चा सुनने के बाद आधी रात के पश्चात बद्रीदास जी घरों में गए जहां सब पंडित रुके हुए थे। अब पंडितों ने पूछा कि बात क्या हुई, शास्त्रार्थ का निर्णय क्या निकला? तो बद्रीदास जी ने कहा कि जो था वो मैंने सही बोल दिया, सच बोल दिया, जो वास्तविकता थी वो बोल दी। तो कहते हैं कि बताओ तो सही क्या बात हुई। तो कहते हैं कि हम तो आज तक अपनी मुक्ति का स्थान वैकुंठ और निराकार तक ही मानते आ रहे थे, जो कि स्वप्नवत है और महाप्रलय में लय को प्राप्त होने वाला है। और छत्रसाल जी ने क्या किया, अखंड व्रज और रास के विषय में प्रश्न पूछे जिनका उत्तर मेरे पास नहीं था, इसलिए मैंने हार स्वीकार कर ली और ये कह दिया कि इनका उत्तर तो परमात्मा के अलावा और कोई दे नहीं सकता। यदि किसी सुंदर साथ को इस शास्त्रार्थ के विषय में और अच्छे से जानना है, विस्तार में जानना है कि क्या-क्या बात हुई, तो वृत्तांत मुक्तावली नामक एक ग्रंथ है, हमारे पुस्तकालय में भी उपलब्ध है। उसमें छियासठ और सड़सठ नंबर प्रकरण में विस्तार पूर्वक इसका वर्णन किया हुआ है। अब पंडितों ने क्या कहा कि एक राजा से तुम पंडित, तुम इसके विशेषज्ञ हो धर्म ग्रंथों के, राजा कौन होता है तुम्हें हराने वाला? एक राजा से तुम हार गए, हार मानने से अच्छा तुम मर क्यों नहीं गए? अब सभी ब्राह्मण इकट्ठे होकर के कहने लगे कि एक ब्राह्मण होकर के तुम क्षत्रिय से हार गए। एक जातिवाद का दम्भ था उनमें, आडंबर, घमंड। और उन्होंने कहा कि अब तुम दोबारा जाओ, फिर से शास्त्रार्थ करो और उनको बुरी तरह से हराओ। क्या कहा? अब मारो उल्टा है के, उल्टा करके मारो। उल्टा करके मारने का मतलब क्या होता है? बुरी तरह से हराना।
और कहा कि हम कुछ सवाल बना करके देते हैं। पंडितों ने मिल करके रात भर में सुबह उठने तक उल्टे सीधे जो प्रश्न बना सकते थे बनाए और दे दिए। सुबह उठ करके बद्रीदास जी दरबार में आए और बल्दीवान जी को कहा कि नहीं, मुझे दोबारा शास्त्रार्थ करना है। अब बल्दीवान जी ने छत्रसाल जी को बुलाया। छत्रसाल जी ने आकर के मुलाकात की तो पूछा पूछा कि क्या बात है? तो उन्होंने कहा कि ये जो प्रश्न है, हम कुछ प्रश्न बनाकर लेके आए हैं, आप इनका उत्तर दे दीजिए। छत्रसाल जी ने कहा, देखो, मैं इन प्रश्नों का उत्तर तो बहुत अच्छे से जानता हूं, लेकिन आप पंडित होते हुए भी ऐसे झूठे प्रश्न बना करके ला रहे हैं, शास्त्रार्थ की बात कर रहे हैं, आपको शर्म नहीं आती? आप तो कल हार स्वीकार कर चुके थे और आज उल्टे सीधे प्रश्न बनाकर लेके आए हैं। छत्रसाल जी को अब गुस्सा आया, क्रोध आया और क्रोधित होकर उन्होंने कहा कि कोई भी बुंदेला आज से इनको गुरु ना बनाए। विवाह आदि कार्यों में इनके द्वारा सिर पर पट्टी बांधी जाती है कपड़े की पगड़ी जैसी, वो भी कोई ना बांधे। और जब भी कोई बुंदेला, ये पंडित जब आते थे तो हर बुंदेला व्यक्ति सम्मान में खड़ा हो जाया करता था। उन्होंने कहा कि आज से इनके सम्मान में खड़ा होने की भी आवश्यकता नहीं है। फिर कहते हैं, सुंदर वल्लभ बद्री भले मिले कल माहे, चौदह विद्या निपुण है पर एको जानत ना है। कहते हैं कि इस कलयुग में सुंदर, वल्लभ और बद्री, ये कलयुग में ऐसे पंडित हैं कि ये चौदह विद्या से तो निपुण हैं। चौदह विद्या मतलब छह दर्शन हो गए, सांख्य, वैशेषिक, न्याय, मीमांसा, वेदांत और योग, ठीक है। इसी तरह से ज्योतिष है, व्याकरण है, आयुर्वेद है, धर्मशास्त्र है। इस प्रकार चार वेद, छह दर्शन और ज्योतिष, व्याकरण, आयुर्वेद और धर्मशास्त्र, ये चौदह प्रकार की विद्या के ये पंडित हैं, ज्ञानी हैं। लेकिन कहते हैं एको जानत नाय, एक परमात्मा के विषय में ये कुछ भी नहीं जानते। अब बद्रीदास ने उत्तर दिया कि महाराज, मैं तो कल ही हार स्वीकार कर चुका था, पर पंडितों ने मुझे जवाब दिया, इसलिए मुझे यहाँ आना पड़ा। अब शास्त्रार्थ में सभी पंडितों को मुंह की खानी पड़ी, परास्त हुए और वहां से चले गए। इसके बाद बल्दीमान जी के मन में दृढ़ विश्वास हो गया कि छत्रसाल जी जो ईमान लेकर के आए हैं श्री जी साहब पर, तो वो गलत नहीं कर रहे हैं। उनके भी हृदय में श्री जी के प्रति अब भाव बढ़ने लगा। अब वहां एक ऐसी घटना हुई जिन्होंने छत्रसाल जी को अंदर तक झकझोर दिया। हुआ क्या कि श्री जी को पन्ना जी में रहते हुए अभी लगभग दो तीन वर्ष हो चुके थे।
तो एक दिन छत्रसाल जी तक ये बात पहुंची कि वहां के जो कुंवर थे, राज परिवार के, राजघराने के लोग थे या सैनिक थे, उनमें ये अफवाह था कि इतने सुंदर साथ हैं, पांच हजार सुंदर साथ, इनके खाने पीने का खर्च कहाँ से आता है, क्योंकि महाराज जी के यहाँ से तो कुछ जा नहीं रहा है। छत्रसाल जी के पास स्वयं के पास भी वैसे देखा जाए तो इतना कुछ था नहीं, सेवा की भावना थी पर संसाधन नहीं थे। कई बार क्या होता है, लोगों के पास संसाधन होते हैं पर भावना नहीं होती है। इनके पास संसाधन नहीं थे और इनका ध्यान भी नहीं गया क्योंकि सब कुछ चल ही रहा था सही ढंग से। लेकिन दूसरे लोगों के मन में ये भाव आया कि छत्रसाल जी के राज्य से तो कुछ भी जा नहीं रहा है, तो पक्का इनके पास लोहे से सोना बनाने वाला रसायन, जिसको पारस कहा जाता है, ऐसा पारस है, जिसके कारण इन सब की व्यवस्था हो रही, क्योंकि राजकोष से तो कोई भी धन सुंदर साथ की सेवा के लिए नहीं जा रहा है। एक महाराजा जी के अलावा बाकी सब ऐसा ही सोचते थे। एक दिन महाराज जी ने पूछ लिया कि श्री जी साहेब, आपको पन्ना जी आए हुए तीन वर्ष हो चुके हैं, तो ये जो सेवा है कहाँ से चल रही है पांच हजार सुंदर साथ की? तो श्री जी ने कहा कि ये जो सेवा है मेरता के सुंदर साथ के माध्यम से आ रही है। मेरता के कौन? राजा राम और झांझन भाई। कितने वर्ष हो चुके हैं? लगभग लगभग दस या बारह वर्ष। एक दो परिवार है राजा राम और झांझन भाई का, दो परिवार मिलकर के पांच हजार की जमात की व्यवस्था इतने लंबे समय तक करना, वो भी जितनी भी आवश्यकता है वो सारी सेवा, ये छोटी बात नहीं है, ये उनका समर्पण है। अपने लिए वो कुछ नहीं कमा रहे थे, वो कमाने की सेवा भी कर रहे तो किसके लिए कर रहे? मिशन के लिए, जागनी के लक्ष्य के लिए, कि जो सुंदर साथ तारतम वाणी को जन जन तक पहुंचाने में निकले हैं उन्हें किसी प्रकार का कष्ट ना हो। तो ये सेवा आ रही थी। अब महाराज जी के मन में क्या आया कि मैंने दावा इतना बड़ा लिया, बड़ी बड़ी बातें कह दी, लेकिन सेवा कोई और कर रहे हैं, तीन वर्ष हो गया और मुझे पता भी नहीं चला, तो मेरी सेवा फिर का क्या रही? मुझे तो धिक्कार है, मैं ब्रह्म सृष्टि कहलाने योग्य भी नहीं हूं और सुंदर साथ मुझे सिरदार ब्रह्म सृष्टि कहा कह रहा है। उन्हें बहुत दुख हुआ।
और अब अपने आप को वो सुंदर साथ मानने के लिए भी तैयार नहीं है। कहते हैं कि मैंने अब तक धर्म का कोई काम ही नहीं किया। अब ऐसा करते हुए क्या किया कि सुबह से ही उन्होंने अपने आप को अपने कमरे में बंद कर लिया। अब दोपहर हो गए, घर से बाहर ही नहीं निकल रहे, अपने कमरे से बाहर नहीं निकल रहे, उनका कमरा बंद है, भोजन का समय हो गया, रानी ने आवाज दी पर वो खोल नहीं रहे हैं, और इतना साहस भी नहीं हुआ रानी को कि जबरदस्ती करें, तो उन्होंने बल्दीवान जी को, जो चाचा थे, उनको बुलाया। तो बल्दीवान जी ने अब दरवाजा खुला खुलवाया तो देखते हैं कि छत्रसाल जी की तो आंखें लाल हैं, दुखी हैं, रोए हुए। सारी बात पूछी तो महाराज जी ने कहा कि अब तक तो हम सब यही सोचते आ रहे थे कि सुंदर साथ के पास कोई रसायन है सोना बनाने वाली और उससे उनकी आजीविका चल रही है, पर वास्तविकता तो अलग है, ये तो मेरता के सुंदर साथ से सेवा आ रही है। और हम कैसे सेवक हैं, हम कैसे सेवादार हैं। कहते हैं ए आवत खर्च साथ में से ए सुन भयो दर्द, हम कैसे सेवक इनके, हम पर गजब की रही न हद। कहते हैं कि हमने तो जो अपराध की है इसकी कोई सीमा ही नहीं है, हम कैसे सुंदर साथ हैं कि सेवा नहीं कर रहे हैं, केवल दावा कर रहे हैं। ये उनकी महानता है कि अपने अवगुण देख रहे हैं, हमें तो दिखाई नहीं पड़ते। अब ये सब बात सुन करके बल्दीवान जी ने कहा कि देखिए इसका समाधान तो बहुत ही आसान है। हम क्या करें कि औरंगजेब के अधीन जितने भी छोटे-छोटे राज्य हैं तो वो क्या करते हैं कि साल में सालाना एक चौथ भेजी जाती है। चौथ मतलब कर भेजा जाता है। चौथ का मतलब जितनी आमदनी होती है उसका 25% अथवा एक चौथाई। इससे अच्छा उन राज्यों को हम जीतें और उन राज्यों से हम कर वसूलें और उस कर को हम अलग-अलग हिस्सा कर देंगे। एक हिस्सा राज खजाने में जाएगा भविष्य के लिए, एक हिस्सा सेना में, सेना को बड़ा करने में, एक हिस्सा जन कल्याण में, जनता के कल्याण में, और एक हिस्सा जागनी के कार्य में सुंदर साथ की श्री जी की सेवा में जाएगा। इससे क्या होगा, राज्य का विस्तार भी होगा, प्रबंधन भी होगा, और श्री जी सहित सुंदर साथ की जो सेवा की कामना है वो कामना भी पूरी होगी। अब छत्रसाल जी के मन में आया कि चलिए अभी तो चाचा के मन में ईमान है, लेकिन बाद में कहीं ये पलट न जाए, इसीलिए उन्होंने लिखवा लिया ताकि बाद में कोई किचकिच ना हो कि आप इस बात को लिख कर दे दीजिए, लिखित में दीजिए कि जो सेवा आएगी, जो कर आएगा उसको हम सेवा में लगाएंगे। अब उन्होंने लिखित रूप में सहमति कर ली। उसके बाद सब लोग सुंदर साथ के पास आए और श्री जी के चरणों में अर्जी की कि हम ऐसे ऐसे सेवा करना चाहते हैं, आसपास के राज्यों में आक्रमण करके उन सबको जीत करके राज्य का विस्तार भी करना चाहते हैं, धर्म का प्रचार भी करना चाहते हैं। अब श्री जी उनकी भावना को समझ गए। अब एक ऐसी घटना हुई जिसका वर्णन श्री लालदास जी ने इस बीतक में तो नहीं किया, पर परंपरागत रूप से दूसरे बीतकों के माध्यम से और परंपरागत रूप से हम जानते आए हैं कि श्री जी ने महाराजा छत्रसाल जी को कहा कि कल सुबह सूर्योदय से पहले आप अपना घोड़ा लेकर के मेरे पास आना। महाराजा छत्रसाल जी पहुंचे और श्री जी ने आदेश दिया कि अपने राज्य में जहां जहां तक आप दिन भर घोड़ा दौड़ा सकते हैं दौड़ा करके शाम को सूर्यास्त के समय में मेरे पास आना। महाराज जी ने ऐसा ही किया और जब आए लौट करके तो श्री जी ने कहा कि छत्ता, मेरा आशीर्वाद है कि जहां जहां तुम्हारे घोड़े ने पांव रखा है उस उस जगह पर वहां की धरती हीरा उगलने लगेगी। छत्ता तेरे राज में धक धक धरती होए, जित जित घोड़ा पग धरे तित तित हीरा होए। अब हीरे के कारण देश समृद्ध हो उठेगा और आपको सेवा के विषय में चिंता करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप जितनी चाहे सेवा कर सकते हो। और साथ में ये भी हिदायत दी कि ये जो शोभा है इस भूमि को वो तब तक है जब तक कि तुम्हारी संतान, तुम्हारी पीढ़ी एक अक्षरातीत पर ईमान लेकर के आएगी। यदि इनका ईमान डामाडोल हुआ, धर्म से विमुख हो गए, तो वापस हीरे मिलने बंद होते जाएंगे और जहां से निकल रहे हैं वापस वहीं चले जाएंगे। छत्रसाल जी के रहते हुए पन्ना की धरती हीरा उगला करती थी। उनके बाद भी दो तीन पीढ़ी तक ये प्रक्रिया जारी रही। उसके बाद धीरे धीरे लोग धर्म से विमुख होते गए, एक अक्षरातीत के अतिरिक्त अन्य की उपासना करने लग गए, आहार इत्यादि भी बिगड़ गया। तो इसीलिए आज पन्ना की धरती में हीरा खोजना पड़ता है और बहुत खोजने पर कभी-कभी प्राप्त होती है, जबकि उस समय ऐसा नहीं था। अब ऐसे श्री जी ने शोभा दी, लेकिन छत्रसाल जी कहते हैं कि ये तो आप ही की देन है ना, मेरे तरफ से कौन सी सेवा हुई, ये तो आपने ही सब कुछ दे दिया, मैं चाहता हूं कि मेरी तरफ से कोई सेवा करूं। इसलिए उन्होंने प्रार्थना की श्री जी से। कहते हैं कि मुझे बहुत उम्मीद है कि आप मेरे साथ राजा बनकर हाथी पर सवार होकर के चलें, हम घोड़े पर चलते हुए मैं आपके, आपकी सेना का नेतृत्व करूंगा सेनापति बनकर, और जहां जहां भी जाएंगे हम वहां के राज्य से कर वसूलेंगे और इस तरह से सेवा में लगाएंगे। अब विक्रम संवत सत्रह सौ तिरालीस में, सत्रह सौ तैंतालीस में महाराजा छत्रसाल जी ने श्री जी को हाथी पर विराजमान किया तैयार करके, और स्वयं पीछे पीछे सेना सहित चल पड़े और राठ, खड़ोत, जलालपुर होते हुए कालपी के नज़दीक पहुंचे। वहां कालपी पहुंच करके थोड़ा मुस्लिम बहुल क्षेत्र था, वहां के सभी काजियों को, मुल्लाओं को, सैयदों को इकट्ठा किया और उनसे कुरान के विषय में चर्चा हुई, कुरान और हदीस के विषय में। सभी लोग परास्त हुए और उन्होंने लिख करके स्वीकृति पत्र दिया कि हमने अपनी आंखों से आखिरी जमाने के खाविंद आखिरुल इमाम मोहम्मद मेहदी साहिब जमाम को देखा है, और यह स्वीकृति पत्र लिख करके उन्होंने जैसे ही दे दी, उस स्वीकृति पत्र को कहा जाता है महजरनामा। महजरनामा का तात्पर्य स्वीकृति पत्र। जैसे आज के समय में कहा जाए तो एफिडेविट कहते हैं ना, कि मैं ये घोषणा करता हूं कि ये फलाना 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 ये सारा। इन्होंने भी घोषणा करके लिखित रूप में दे दी कि यही आखिरुल इमाम मोहम्मद मेहदी हैं जिनके विषय में कुरान और हदीस में ऐसा ऐसा लिखा गया है। अब ये प-, जो स्वीकृति पत्र है इसकी प्रतिलिपि करवा कर, मतलब कॉपी करवा करके, अर्थात दूसरों के द्वारा लिखवा कर औरंगजेब के पास भिजवाया गया। औरंगजेब पढ़ता तो है पर सिर नीचा कर लेता है, जिसमें सातों निशान से लेकर के सब कुछ लिखा हुआ था। अब कालपी से चल करके श्री जी सवारी करके, हाथी की सवारी करके सिवड़े नामक, सेवड़े नामक स्थान में पहुंचे। अब वहां चित्रकूट का एक राजा था, उसका नाम था बसंत सुरखी। कूटनीतिज्ञ था, राजनीति में माहिर। उसने सोचा कि छत्रसाल जी की फौज अजेय तरीके से आगे बढ़ रही है, राठ, खड़ोत, जलालपुर सबको जीत चुके हैं। तो अब ये बात फैल चुकी थी कि छत्रसाल जी के पास कोई दैवीय शक्ति है, उनको हराने वाला कोई नहीं है। तो बसंत सुरखी ने सोचा कि यदि छत्रसाल जी आक्रमण करने के हिसाब से मेरे राज्य में आए तो कुछ भी नहीं रहेगा, इससे अच्छा यह है कि हम स्वयं ही सामने से जाकर के समर्पण करें। और बहुत ही चतुराई से उन्होंने क्या किया, उन्होंने सवाल पूछा उल्टा छत्रसाल जी से कि क्या आप सच में मानते हैं कि श्री जी साहब पूर्ण ब्रह्म है, परमात्मा है? छत्रसाल जी कैसे अस्वीकार करते? फिर कहते हैं कि यदि आप मानते हैं कि श्री जी साहेब पूर्ण ब्रह्म है तो क्या पूर्ण ब्रह्म की सेवा करने का अधिकार मेरा नहीं है? मेरा भी तो अधिकार है। इसलिए मैं चाहता हूं कि श्री जी साहेब मेरे यहाँ आए और मैं उनकी सेवा कर सकूं। अब छत्रसाल जी क्या करते? बसंत सुर्खी की चतुराई में वे फंस चुके थे, तो उन, उनको अब करना पड़ा कि श्री जी साहेब अब बसंत सुर्खी के साथ चित्रकूट लेके गए। श्रद्धा भाव तो थी नहीं उसमें, केवल चतुराई थी, अपने राज्य को बचाना चाहते थे, इसलिए वो सुंदर साथ में सम्मिलित तो नहीं हुआ, केवल कुछ समय के लिए श्री जी को अपने राज्य में रखा और वहां पर भी सेवा करने के लिए महाराजा छत्रसाल जी ने सोचा कि मेरी जो सेवा का व्रत है वो भंग ना हो, इसीलिए उन्होंने कुछ सुंदर साथ को भेजा और अपनी जो महारानी है महल की, उन महारानी को भी श्री जी की सेवा में भेज दिया। एक वर्ष तक श्री जी चित्रकूट में रहे, जिसमें सेवा करने वाले तो सुंदर साथ और महारानी ही थी, उन्होंने सेवा करी। और वहीं चित्रकूट में ही कयामतनामा का अवतरण हुआ, जिसमें राज्य ने महाराजा छत्रसाल जी की सेवा भावना से, त्याग भावना से उनको शोभा देने के लिए छत्रसाल जी की छाप रखी। और इसके बाद उस कयामतनामा ग्रंथ के अवतरण होने के बाद श्री जी ने छत्रसाल जी के पास पहुंचाई। एक वर्ष तक वहां रहने के बाद श्री जी चित्रकूट से पुनः पन्ना लौटे। चित्रकूट में बड़ा कयामतनामा का अवतरण हुआ और छोटा कयामतनामा पन्ना जी पहुंचने के बाद ही अवतरित होता है। अब जब श्री जी चित्रकूट में थे उसी समय ओरछा नामक एक स्थान है, वहां के राजा ने छत्रसाल जी के मन में छत्रसाल जी के प्रति विद्रोह किया। उसके मन में पाप था कहीं ना कहीं। छत्रसाल जी के राज्य में एक स्थान था खटोला नाम का, छोटी सी जगह थी। उस खटोला नामक नगर में उसने अधिकार किया, कब्जा किया। अब उसको ऐसी सजा मिली कि उसका पूरी तरह से विनाश हो गया। कैसा हुआ उसका वर्णन तो आगे करेंगे अगले प्रकरण में। उसके बाद मिट्ठू पीरजादा नाम का एक औरंगजेब का सेनापति है, उसने भी छत्रसाल जी पर बुरी नजर करी, पर उसके साथ भी ऐसा हुआ कि वहां के जो चमार वर्ण के जो लोग थे, चमार जाति के लोग थे बुंदेलखंड के, उनकी साधारण जनता ने ही मिट्ठू पीरजादे के पांच हजार की सेना को समाप्त कर दिया। कैसे किया? क्योंकि जो बुंदेलखंड है वो कहीं ना कहीं पहाड़ी स्थान है, पूरी तरह से तो पहाड़ी तो नहीं है, वैसे देखा जाए तो उसको पठार कहा जाता है। पन्ना जी में प्रवेश करने की जो जगह है उसमें एक ही रास्ता था, वो भी पतला रास्ता। मिट्ठू पीरजादा छिपते छिपाते हुए उस जगह से गुजर रहा था। जिस रास्ते से वो गुजर रहा था वो पहाड़ की दो चोटियों के बीच में था और संकरा रास्ता, पास में ही चमारों की बस्ती थी। उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखा कि ये जो शत्रु की सेना है वो आ रही है महाराज जी के, छत्रसाल जी के राज्य में आक्रमण करने के लिए। और वो सजग थे। उन्होंने क्या किया कि संकरे रास्ते में रात के अंधेरे में दोनों तरफ छिप करके तैयार हो गए हथियार लेकर के। मिट्ठू पीरजादे के जितने सैनिक, क्योंकि संकरा रास्ता, तंग रास्ता, सब लोग तो एक साथ नहीं जा सकते, लाइन में पंक्ति में खड़े होकर के पंक्ति में चलते हुए जा रहे थे। जो सैनिक अंदर पहुंचता तो वहां के जो लोग थे, चमार जाति के लोग, उनको मुंह बंद करते, मार करके एक तरफ ठिकाने लगाते। और रात भर ये प्रक्रिया चलती रही और सेना को पीछे पता ही नहीं कि आगे क्या चल रहा है, क्योंकि अंधकार है। इस प्रकार अपनी बुद्धिमत्ता से कुछ ही लोगों ने मिट्ठू पीरजादे की पांच हजार सैनिकों की टुकड़ी को समाप्त कर दिया। सुबह होते होते जब थोड़ा सा उजला हुआ तो मिट्ठू पीरजादा को पता चला कि अरे ये तो कुछ और ही हुआ, हम तो कुछ और करने आए थे। और मिट्ठू पीरजादा किसी तरह से अपने कुछ बची हुई इस टुकड़ी के साथ में जान बचा करके वहां से भागता है। और ये तो दो का नाम लिया है, ओरछा के राजा का और मिट्ठू पीरजादा का। इसके अलावा भी जितने भी लोगों ने छत्रसाल जी के प्रति बुरी नजर करी, उन सबको अपने पाप की सजा भुगतनी पड़ी, क्योंकि अब उस तन में परमधाम की आत्मा तो पहले से ही है, पर श्री जी का वरद हस्त है। उस तन को राज्य ने शोभा दी है सेवा करने के। तो कोई भी बुरी नजर करता है वो उन सबको अपने पाप का फल भुगतना पड़ता है। अब आगे शुक्राना का वर्णन कर रहे हैं कि पन्ना जी में किस तरह से छत्रसाल जी पर बुरी नजर करने वालों को मुंह की खानी पड़ी, सबको सजा प्राप्त हुई।
जब रामनगर में थे श्री जी साहब, उस समय पुरदल खान ने अपनी सेनापति को भेजा था, शेख खिदर को। उस समय भी पत्र लिख करके भेजा था कि विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक जाहिर हो चुके हैं। शेख खिदर ने ही अपने तरफ से एक स्वीकृति पत्र दिया था, पर उसको पढ़ करके उसने सिर तो नीचा किया पर विश्वास लेकर के नहीं आया, उसको भी सजा मिली। वही पुरदल खान जिसने श्रीजी साहब की पहचान नहीं की, क्या हुआ, ललितपुर नामक स्थान में महाराजा छत्रसाल जी ने आक्रमण किया तो अचानक से वहां पुरदल खान की भेंट हुई छत्रसाल जी की सेना से। उस समय पुरदल खान के पास तीन हजार की फौज थी, तीन हजार, और छत्रसाल जी के पास कितनी? केवल बाईस लोगों की टुकड़ी। आप कल, कल्पना कर सकते हैं कि बाईस लोगों की टुकड़ी तीन हजार लोगों के सामने युद्ध कर रही है। अब वहां बाईस घुड़सवारों ने पुरदल खान के सैनिकों को इस तरह से मारा जैसे गाजर मूली है। और जब भेड़ों की भीड़ में कोई शेर हमला करता है तो भेड़ें कैसे भागती है? पुरदल खान की जो बची हुई सेना थी वो उस तरह से भागी जैसे भेड़ें इधर उधर भागती है। इसी तरह से उसके बाद अब वहां से पुरदल खान जान बचा करके भागा है, वापस आता है और वहां एक गौर नाम का राजा होता है, उससे मुलाकात करता है। अब राजनीति में क्या होता है, जो शत्रु का शत्रु होता है वो अपना मित्र माना जाता है। पुरदल खान छत्रसाल जी से शत्रुता रखता है, गौर राजा वह भी शत्रुता रखता है। तो दोनों मिलकर के निर्णय लेते हैं कि छत्रसाल जी को अब हराना है। अब दोनों मिलकर के विशाल सेना लेकर के अब युद्ध करते हैं। छत्रसाल जी के सामने युद्ध हुआ और उस युद्ध में पुरदल खान का नामो निशान भी मिट गया। भले ही कितनी बड़ी सेना लेकर के आया हो। मैंने कल भी कहा था कि छत्रसाल जी ने दो सौ बावन लड़ाइयां लड़ी, जिसमें बावन बड़ी बड़ी लड़ाइयां थी, पर श्री जी की कृपा से एक भी युद्ध में उनको हार का मुंह देखना नहीं पड़ा। जिस तरह से मूसा पैगंबर की दुआ से हारून की फिरौन पर विजय प्राप्त हु-, प्राप्ति हुई, इसी तरह से यहाँ श्री जी की कृपा से महाराजा छत्रसाल जी सब पर विजय प्राप्त करते जा रहे हैं। मिट्ठू पीरजादा इसी तरह से दौड़ा, उसका, उसका वर्णन सुना। फिर ओरछा के राजा का भी वर्णन सुना कि खटोला नामक र-, स्थान पर जो आक्रमण किया था, उस युद्ध में छत्रसाल जी ने उसको परास्त किया और जड़ समेत उसका विनाश हुआ। फिर जैतपुर नामक स्थान का जो राजा था उसने भी महाराजा छत्रसाल जी के विरुद्ध युद्ध किया और वह भी हारा।
उसके बाद जो ओरछा का राजा था, पहले तो हार चुका है, दोबारा उसके पास एक योद्धा था बोधन दौवा नाम का। यहाँ चौपाई में लिखा है आया दौवा खटोला पर। बोधन दौवा नामक योद्धा था ओरछा के राजा के पास। उसने विशाल सेना लेकर पुनः खटोला पर आक्रमण किया, लेकिन बुरी तरह से हारा और काला मुंह लेकर के शर्मिंदा होकर के वापस आया। उसके बाद अब औरंगजेब के, औरंगजेब के पास ये खबर पहुंची कि छत्रसाल जी ने औरंगजेब के राज्य के कई भागों को जीत लिया है, क्योंकि जिन जिन राज्यों को जीता था वे सभी राज्य पहले औरंगजेब के अधीन थे। तो उसने क्या किया कि रणमस्त खान को अपनी फौज लेकर के भेजा, बहुत बड़ी संख्या लेकर के। रणमस्त खान अपनी सेना को लेकर के आता है, वहां से तो वो निकल चुका है। उधर औरंगजेब तक ये संदेश पहुंचता है कि मिट्ठू पीरजादा की किस तरह से पराजय हुई, किस तरह से मिट्ठू पीरजादा को चमारों ने समाप्त कर दिया। तो एक दिन औरंगजेब के सपने में मोहम्मद साहब संकेत करते हैं कि तुम किसी से भी युद्ध कर लो, पर छत्रसाल से युद्ध मत करना, क्योंकि अभी उसके पास खुदाई ताकत है। जैसे ही ये सपना देखा, उसने रणमस्त खान को रुकने का आदेश देने के लिए अपने किसी दूत को भेजा। अब तक रणमस्त खान सात मजल पार कर चुके थे, अर्थात सात पड़ाव। सात पड़ाव का मतलब जैसे दिन भर यात्रा की, एक स्थान पर ठहरे तो एक पड़ाव हुआ, इस तरह से सात पड़ाव पार कर चुके थे। पर बादशाह ने जो अपना आदेश पत्र दे करके भेजा, जिसमें लिखा था कि रणमस्त खान तुम जहां हो वहीं से वापस लौट करके आओ। इस तरह से अब रणमस्त खान जो है वो बच जाता है। उसके बाद ओरछा का पंडित विशाल सेना लेकर के छत्रसाल जी से आक्रमण करता है छत्रसाल जी के ऊपर। तो वहां छत्रसाल जी ने ऐसा आक्रमण किया कि ओरछा के राज्य का विनाश हो गया और वहां पंडित को अपनी जान बचाना भी भारी पड़ गया, और जो दौवा नाम का योद्धा था उसको भी फिर से हारना पड़ा। उसके बाद एक राणा प्रताप सिंह नाम का योद्धा था, राजा था। ये महाराणा प्रताप नहीं है क्योंकि दोनों का समय बहुत अलग है। तो राणा प्रताप सिंह ने छत्रसाल जी पर बुरी दृष्टि की।
तो उसके साथ ऐसी घटना हुई कि उसके राज्य में आपस में ही ऐसा झगड़ा हुआ, अंतरकलह हुआ कि उसमें वो राज्य ही समाप्त हो गया। जिस जिसने जैसा जैसा किया छत्रसाल जी के साथ, उसको वैसी वैसी ही सजा मिली, क्योंकि उनके अंदर परमधाम की ब्रह्म सृष्टि है, जिन्होंने श्री जी के स्वरूप की पूर्ण पहचान की है। तो ये राज्य की एक जाहिरी मेहर है। अभी कुछ समय पहले भी हमने शुक्राना पढ़ा था ना, शुक्राना के दो प्रकरण है बीतक में, ये दूसरा प्रकरण है। तो जो मेहर कर रहे हैं राज्य, उसकी बात यहाँ पर बता रहे हैं। कहते हैं श्री महामत कहे ए मोमिनो, याद करो शुक्राना, मेहर करी तुम ऊपर, तुम्हारी सिफत करे सुभाना। कि ये शुक्राना है, किस तरह से राज्य ने हम पर मेहर की है, उसको याद करना है कि कैसे पल पल हम पर मेहर कर रहे हैं। छत्रसाल जी के ऊपर मेहर होने का तात्पर्य ऐसा नहीं कि केवल छत्रसाल जी पर कृपा हो रही है। यदि छत्रसाल जी कोई युद्ध हारते तो उसका असर सभी सुंदर साथ पर होता कि नहीं? तो प्रत्यक्ष रूप से ही राज्य मेहर कर रहे हैं, जिसको जाहिरी मेहर कहा जा रहा है। अब क्योंकि आज मैंने समय अधिक लिया, इसका कारण मैं साथ में बता रहा हूँ सुंदर साथ को। पहले हमने ये निर्णय लिया था कि साठ दिन के हिसाब से, दो महीने के हिसाब से देखा जाए तो चार तारीख को पूर्णाहुति करनी चाहिए पंचमी के हिसाब से। लेकिन तीन तारीख को रविवार है और तीन तारीख को अधिक से अधिक सुंदर साथ के आने की संभावना है, इसलिए सुंदर साथ की सुविधा को ध्यान में रखते हुए, रविवार के अवकाश को ध्यान में रखते हुए हमने तीन तारीख को पूर्णाहुति करने का निर्णय लिया है। जो सुंदर साथ यूट्यूब से सुन रहे हैं, आसपास के सुंदर साथ हैं यदि, तो रविवार को पूर्णाहुति का कार्यक्रम है, उसमें अवश्य आएँ। समय इत्यादि मैं ज्ञानपीठ के फेसबुक पेज से पोस्ट कर दूंगा, आपको जानकारी मिल जाएगी, व्हाट्सएप से जानकारी मिल जाएगी। और हाँ, क्योंकि अब उससे पहले तो दो ही दिन का समय बचेगा, कल और परसों का। पूर्णाहुति के दिन तो बहुत लंबी चर्चा नहीं हो पाती है, उसमें हमें मंगलाचरण और अष्टप्रहर की भी तक भी सुननी है। इतने समय तक हम एक एक चौपाई को डिटेल में सुनते आए और अंतिम में जाकर के जल्दी जल्दी में समाप्त करें तो वो वो भी इतना अच्छा नहीं रहेगा। इसीलिए एक घंटे की जगह पर मैंने पंद्रह बीस मिनट का समय अधिक लिया है। कल भी लगभग डेढ़ घंटे की चर्चा होगी कल और परसों, जिसमें हम अच्छे से अष्टप्रहर की सेवा को समझने का प्रयास करेंगे। नाम भले ही न जाने पर लीला हम समझें, किसकी सेवा हो रही, किस भाव से सेवा हो रही, वो तो हम समझें, ताकि हम भी उसका अनुसरण अनुकरण करके सेवा कर सकें। तो कल की चर्चा में हम सुनेंगे मंगलाचरण कि किसकी सेवा हो रही है, कैसी सेवा हो रही है, और अष्टप्रहर की सेवा का तात्पर्य क्या केवल नाम मात्र है कि इस सुंदर साथ ने ये सेवा की, उसने ये सेवा की, ये पानी पिलाते हैं, ये खाना खिलाते हैं, क्या केवल इतना है या इसका कारण कुछ और है? ये सारी बीतक हम सुनेंगे कल की चर्चा में। अभी के लिए समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। श्री महामत कहे ए मोमिनो, याद करो शुक्राना, मेहर करी तुम ऊपर, तुम्हारी सिफत करे सुभाना, तुम्हारी सिफत करे सुभाना। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सदगुरु महाराज की। प्रणाम।